तरुण चुग को लेकर खबर है, जिसके मुताबिक तरुण चुग ने भाजपा के जो कि राष्ट्रीय महासचिव हैं, उन्होंने जम्मू-कश्मीर के लिए पार्टी के प्रभारी तरुण चुग ने आज ये दावा किया है जम्मू-कश्मीर के लिए कि उनकी पार्टी विधानसभा चुनाव के लिए पूरी तरह से तैयार है। साथ ही उनकी पार्टी ने उन्होंने कहा कि निश्चित रूप से जम्मू-कश्मीर में अगली सरकार बनाएगी। इस मौके पर उन्होंने राहुल गांधी और इसके अलावा विपक्षी नेताओं पर कटाक्ष भी किया है। आइए आपको दिखाते हैं।
मेरे साथ इस वक्त बात करने के लिए बीजेपी के नेशनल जनरल सेक्रेटरी और इंचार्ज जम्मू एंड कश्मीर बीजेपी तरुण चुग साहब हैं मेरे साथ। तरुण जी, गहमा गहमी हम देख रहे हैं बहुत ज़्यादा जम्मू-कश्मीर बीजेपी हेडक्वार्टर में तो बहुत ज़्यादा हो रही है। हम सियासत को बहुत टाइम से ट्रैक कर रहे हैं, कुछ होने वाला है क्या? क्या कोई इलेक्शंस का कोई तैयारियां जोरों से, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें हो रही हैं, क्या इलेक्शन होने वाले हैं?
भारतीय जनता पार्टी निरंतर काम करने वाला दल है। हम उन पारिवारिक पार्टियों की तरह नहीं हैं कि चुनाव आते ही अपने राजमहलों से बाहर आकर वो काम करें। और पार्टी अपने ढांचे को मजबूत कर रही है। बाकी चुनाव आयोग का काम है चुनाव घोषित करना। जिस दिन भी चुनाव आयोग चुनाव घोषित करेगा, भारतीय जनता पार्टी एक राजनीतिक दल की तरह उसका स्वागत करेगी।
इसलिए पूछा, ये मैं इसलिए पूछ रहा हूँ क्योंकि डिलिमिटेशन का प्रोसेस खत्म हुआ, जो एक सुप्रीम कोर्ट में एक बड़ा हर्डल था उसके मतलब वो भी खत्म हुआ, रिवीजन ऑफ वोट्स वो भी ऑलमोस्ट कंप्लीट है। जहां मैं जाता हूं, या मैं नहीं कोई भी जर्नलिस्ट जाता, हर कोई यही बोल रहा है जहां सियासी पार्टी की इलेक्शन होनी चाहिए, और आपके लोग भी यहाँ पे यही कह रहे हैं कि इलेक्शन होनी चाहिए। आप ये खुद कह रहे हैं कि हालात कश्मीर के ठीक हैं, स्टोन पेल्टिंग नहीं हो रही है, हड़ताल नहीं हो रही है। अगर आज नहीं कराएंगे तो कब कराएंगे? क्योंकि सारे लोग तो यही कह रहे हैं और आपके लोग भी यही कह रहे हैं, लोग भी, आम लोग भी कह रहे हैं, सियासी लोग भी कह रहे हैं।
जो गांधी परिवार कश्मीर से होने के बावजूद भी सत्तर साल यहां छुट्टियां बिताने नहीं आया, वो प्रियंका गांधी, राहुल गांधी कश्मीर के अंदर अपनी छुट्टियां बिता रहे हैं, स्नो बॉल से खेल रहे हैं, स्नो स्कूटर चला रहे हैं। ये केवल इसी कारण हुआ है कि प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने यहां विकास, विश्वास का वातावरण पैदा किया है। तीन सौ सत्तर और पैंतीस से तोड़ के जम्मू-कश्मीर को जंजीरों से मुक्त किया है। और निश्चित रूप से जम्मू-कश्मीर जो गांधी नेहरू परिवार के समय में, अब्दुल्ला और मुफ्तीस के समय में एक टेररिज्म कैपिटल था, आज वो टूरिज्म कैपिटल बना है, जिसका सबसे बड़ा उदाहरण है।
तभी तो लोग कह रहे हैं कि विधानसभा पोल क्यों नहीं करवा रहे हैं जब हालात
कि चुनाव की एक प्रक्रिया है, परिसीमन हुआ है, अब वोटर, वोटर लिस्ट जारी हो रही है, वोटर लिस्ट पे इतराज मांगे जा रहे हैं। इतराज के बाद चुनाव आयोग को चुनाव घोषित करना है। ये चुनाव घोषित करने की प्रक्रिया चुनाव आयोग ने करनी है। भारतीय जनता पार्टी हर भारतीय जनता पार्टी हर समय तैयार है और प्रधान प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने तो कमिटमेंट की है देश के
डिमांड कर रहे हैं या मांग कर रहे हैं, मांग कर रहे हैं इलेक्शन।
स्वतंत्रता दिवस पर लाल किले से कि जल्दी ही चुनाव होंगे और जल्दी ही चुनाव होंगे।
कैंपेन कर रहे हैं तो मुस्लिमों के पास जाने के लिए मार्च से शुरू हो रहा है, जम्मू-कश्मीर भी है, उसमें क्या क्या चीजें रहेंगी उसमें?
ऐसा है कि आपको किसी ने गलत कहा है, भारतीय जनता पार्टी सभी की पार्टी है और सभी के पास हम जाते हैं, कोई खास कंपेन नहीं है, सभी के साथ जाना, सभी से मिलना। भारतीय जनता पार्टी सबका साथ, सबका विकास, सबका प्रयास, इस मेथड से काम करती है।
महबूबा मुफ्ती की बात करें, उन्होंने कल स्टेटमेंट जो, जो दो दिन से उन्होंने स्टेटमेंट दिया है, उन्होंने कहा कि जो बीजेपी है वो लोगों पे थोपना चाहती है, यहाँ हिंदू राष्ट्र नहीं बीजेपी राष्ट्र बनाना चाहती है, जो बीजेपी की टोन करेगा। उन्होंने कहा कि आप लोग डरा रहे हैं लोगों को और चाइना आपसे डरा नहीं, चाइना ने तो यहाँ पे कब्जा किया है और उसको आप डरा नहीं पाए, लेकिन आम लोगों को आप डरा रहे हैं, कोई भी यहाँ पे सिक्योर नहीं है।
महबूबा जी बौखलाहट में है, घबराहट में है। उन्हें समझ आ गया है कि जम्मू-कश्मीर की जनता ने उन्हें नकार दिया है और डीडीसी इलेक्शन में ही समझ आ गया था कि नेताओं ने गरीबों की जमीनें हड़प रखी हैं, स्टेट की प्रॉपर्टीज हड़प रखी हैं, आपके नेता प्रॉपर्टीज पर कब्जा करके बैठे हैं, तो कब्जा छुड़वाना खुद ये अपनी महबूबा जी से पूछिए, दो साल जिस आवास में रही वो आवास तो दो साल पहले जब ये मुख्यमंत्री थी, तीन साल पहले, तब से तब तब के लिए था, तीन साल से वहां क्यों बैठे थी? ये एक आदत पीडीपी और एनसी ने डाल रखी है कि सरकारी जमीन पर कब्जा करो और इनके नेता, इनके कार्यकर्ताओं ने कई जमीनें दबोच रखी हैं। कश्मीर फाइल्स में सच दिखाया गया है, उस सच की बौखलाहट, सच का आईना बहुत मुश्किल होता है। परिवारों ने ही तो षड्यंत्र करके जम्मू-कश्मीर को पीछे फेंका, जम्मू-कश्मीर को टेररिज्म कैपिटल बनाया। ये तीन परिवारों के गुनाह और तीन परिवारों ने जिस तरह से जम्मू-कश्मीर को जलते हुए अंगारों पर धकेल दिया, ये जम्मू-कश्मीर की जनता इन्हें माफ नहीं करेगी।
बहुत अच्छी ताकत से यहाँ पे उभरी है और आगे भी ये जो मोमेंटम है पार्टी का वो बरकरार रहेगा। कैमरामैन आशू के साथ में समीर भट्ट, news18 Jammu.